Hello friends, Zaika India ka YouTube channel पर आपका स्वागत है। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे मटन बिरयानी की रेसिपी। आसान फूड रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। मटन बिरयानी बनाने के लिए हमने यहाँ पर लिया है एक किलो मटन और सूखे मसालों में हमने लिए हैं दो टीस्पून धनिया पाउडर, दो टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, डेढ़ टीस्पून नमक और डेढ़ टीस्पून हल्दी पाउडर। और खड़े मसालों में हमने लिया है एक टीस्पून जीरा, दो से तीन तेज पत्ते, दस लौंग, एक फूल, एक बड़ी इलायची, पाँच छोटी इलायची, पंद्रह से बीस काली मिर्च, एक जावित्री का फूल और दालचीनी के छोटे तीन से चार टुकड़े। इसी के साथ हमने लिया है एक टेबलस्पून लहसुन का पेस्ट, एक टेबलस्पून अदरक का पेस्ट और हाफ टेबलस्पून छोटी हरी मिर्च का पेस्ट। और हमने ली है 120 ग्राम दही और एक टेबलस्पून बिरयानी का मसाला। आप यहाँ पर किसी भी ब्रांड का बिरयानी का मसाला यूज़ कर सकते हैं या फिर इसे स्किप कर सकते हैं। इन सारे इंग्रेडिएंट को हम मटन में ऐड करके मटन के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सारे इंग्रेडिएंट को हमने मटन के साथ अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसे ढक कर दो घंटे के लिए मैरिनेट करेंगे। अब हमने एक प्रेशर कुकर में ऐड करना है 200 सौ एम एल तेल और इसे हम हाई फ्लेम पर अच्छे से गर्म कर लेंगे। तेल अच्छे से गर्म होने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे चार मीडियम साइज़ के कटे हुए टमाटर। और टमाटर को हमने तेल में हाई फ्लेम पर तब तक फ्राई करना है जब तक कि जो टमाटर है वो अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए। देखिए, हमने यहाँ पर खड़े मसाले ऐड नहीं किए क्योंकि हमने ऑलरेडी मटन को मैरिनेट करते वक्त उसमें खड़े मसाले ऐड किए हैं। देखिए, यहाँ पर टमाटर जो है वो दो से तीन मिनट तक हाई फ्लेम पर अच्छी तरह फ्राई करने के बाद सॉफ्ट हो चुके हैं। इस स्टेज पर हमने इसमें ऐड कर देना है हमारा मैरिनेट किया हुआ मटन। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे मीडियम फ्लेम पर कुछ देर तक हमने पकाना है। तो हमने इसमें मटन ऐड करने के बाद इसे मीडियम फ्लेम पर 10 मिनट के लिए अच्छे से पका लिया है ताकि हमने इसमें जो मसाले ऐड किए हैं उसका कच्चापन दूर हो जाए। और अब हम इसमें ऐड कर देंगे फ्राई की हुई प्याज। तो हमने यहाँ पर 750 ग्राम फ्राई की हुई प्याज ली है, इसको हम इसमें ऐड कर देंगे और इसकी थोड़ी सी क्वांटिटी जो है वो हमने गार्निशिंग के लिए रख ली है। अच्छे से इसे मटन के साथ मिक्स कर लेंगे। और अब हम इसमें ऐड कर देंगे 200 सौ एम एल पानी।
प्रेशर कुकर को लीड से कवर करके हाई फ्लेम पर एक प्रेशर आने के बाद गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और लो फ्लेम पर इसे 15 मिनट के लिए पकाएंगे। देखिए, हमने प्रेशर कुकर में मटन को पकने के लिए रख दिया है। तब तक हम चावल बॉईल कर लेंगे। चावल को बॉईल करने के लिए हमने लिया है 2 से 2.5 लीटर जितना पानी। इसमें हम ऐड करेंगे 2 टीस्पून नमक, दालचीनी के 2 छोटे टुकड़े, 5 से 7 काली मिर्च, 4 लौंग और एक तेज़पत्ता। और पानी में हम एक उबाल आने देंगे। देखिए, पानी में हाई फ्लेम पर एक उबाल आने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे सोक किए हुए biryani के चावल। तो हमने यहाँ पर 750 ग्राम बासमती चावल लिए हैं, जिनको 2 से 3 पानी से धोने के बाद हमने 1 घंटे के लिए भिगो दिया था। इनको एक बार चला लेंगे और हाई फ्लेम पर 5 मिनट तक बॉईल करने के बाद लो फ्लेम पर हमने इसको 20 से 25 मिनट के लिए अच्छे से बॉईल कर लेना है। यहाँ पर हमने हाई फ्लेम पर एक प्रेशर आने के बाद लो फ्लेम पर मटन को 15 मिनट के लिए पका लिया है। गैस की फ्लेम को ऑफ करके इसके प्रेशर को खुद से रिलीज़ होने देंगे। लीड को खोलकर एक बार इसे चेक कर लेंगे। देखिए, अभी भी इसमें थोड़ा पानी बाकी है, तो गैस की फ्लेम को हाई करके हमने इसका सारा पानी अच्छे से सुखा लेना है। हाई फ्लेम पर हमने मटन का सारा पानी अच्छे से सुखा लिया है और इसका जो तेल है वो भी सरफेस पर आने लगा है। इस स्टेज पर हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और अब हम चेक कर लेते हैं हमारे चावल को, जिनको हमने बॉईल करने के लिए रखा हुआ है। 5 मिनट तक हाई फ्लेम पर और लो फ्लेम पर 20 से 25 मिनट तक हमने चावल को अच्छे से बॉईल कर लिया है। अब गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और चावल का जो ज़्यादा का पानी है उसको हमने निकाल लेना है। biryani को दम करने के लिए हमने इस तरह का एक बड़ा बर्तन ले लिया है और अब हमारे बॉईल किए हुए चावल की आधी क्वांटिटी हम इस पर ऐड करेंगे और इसकी एक लेयर बना लेंगे। तो हमने चावल की एक लेयर अच्छे से तैयार कर ली है और अब हम इस पर ऐड करेंगे हमारा बनाया हुआ मटन। देखिए, हम इस पर पूरा मटन ऐड कर देंगे और इसे चम्मच की मदद से स्प्रेड करते हुए इसकी भी एक लेयर बना लेंगे। देखिए, हमने यहाँ पर चावल और मटन की एक लेयर बना ली है। अब बाकी के बचे हुए जो चावल है उसे भी इसमें ऐड कर देंगे और बचे हुए चावल से भी हमने इसे अच्छी तरह कवर कर दिया है। और अब हम इस पर ऐड करेंगे फूड कलर। सबसे पहले हम ऐड करेंगे ऑरेंज फूड कलर, फिर ऐड करेंगे ग्रीन फूड कलर, इसी के साथ ऐड कर देंगे रेड फूड कलर। देखिए, आप यहाँ पर अपनी पसंद का कोई भी फूड कलर ऐड कर सकते हैं। और अब हम इसे गार्निश कर देंगे फ्राई की हुई प्याज से।
अब लो फ्लेम पर हमने biryani को आधे घंटे के लिए दम कर लेना है। तो पहले इसे ढक देंगे और ढकने के बाद हमने इस पर कोई वज़न रखना है, इसलिए हम इस पर रखेंगे पानी से भरा हुआ एक बर्तन ताकि हमारी biryani जल्दी से दम हो जाए। हमने आधे घंटे के लिए लो फ्लेम पर biryani को अच्छे से दम कर लिया है। अब इसे खोल कर एक बार चेक कर लेंगे। तो बनकर तैयार है mutton biryani. अब इसे डिश आउट कर लेंगे। तो खाने के लिए तैयार है mutton biryani. वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें। फिर मिलेंगे zaika India ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।